आप सभी का हमारे YouTube channel G K master Sunny में। ये इम्तिहान नहीं आशा। बोर्ड परीक्षा 2021 पर आया बड़ा संकट, बोर्ड एग्जाम को लेकर टेंशन में है स्टूडेंट। कोरोना का एग्जाम काल होगा। पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही हमारे फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन जरूर करें एचबीएसई और सीबीएसई जुड़ी हर अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों, हर तरफ से आपके दसवीं बारहवीं की परीक्षा रद्द करने की मांग की जा रही है। इस विषय में स्टूडेंट ज़्यादा टेंशन में है। राजधानी में दिल्ली में कोरोना के संक्रमण बढ़ने के कारण देखते हुए दिल्ली सरकार ने सीबीएसई परीक्षाएं रद्द करने किए जाने की केंद्र से मांग की है। अगर सीबीएसई की परीक्षा रद्द की जाती है तो एचबीएसई की भी परीक्षा रद्द की जाएगी। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने मंगलवार को डिजिटल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिल्ली समेत पूरे देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्देनजर केंद्र सरकार से सीबीएसई की परीक्षा करने की अपील रद्द करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि दिल्ली में सीबीएसई की परीक्षा में छः लाख बच्चे बैठेंगे और एक लाख से अधिक शिक्षक शामिल होंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि बच्चों की सुरक्षा हमारे लिए कुछ बहुत ज़रूरी है। अभी सीबीएसई की परीक्षा आने वाली है, बच्चों को शिक्षकों को मिलाकर परीक्षा केंद्रों पर सात लाख की संख्या हो जाएगी। ऐसे में सीबीएसई की परीक्षा केंद्र कोरोना के बहुत बड़े हॉटस्पॉट बन सकते हैं। तो इस बार सीबीएसई की परीक्षा रद्द हो सकती है तो इस तो साथ में एचबीएसई की भी परीक्षा रद्द की जाएगी, क्योंकि हरियाणा में भी कोरोना में संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है और दूसरी ओर परीक्षा केंद्र कोरोना विस्फोट का स्थान बन जाएंगे। ये शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने भी ट्वीट किया है कि देश भर में कोरोना के मामले को देखते हुए अब वक्त आ गया है कि सीबीएसई बोर्ड परीक्षाएं रद्द की जाए। अब पूरे साल शिक्षा पुराने तरीके से नहीं हुई तो साल के अंत में परीक्षा पुराने तरीके से कराने की केंद्र की जिद क्यों है? अगर कोई परीक्षा रद्द नहीं होती, परीक्षा केंद्र कोरोना विस्फोट वाले स्थान बन जाएंगे। तो दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। क्या परीक्षा रद्द होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कोरोना संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है तो ऐसे में कोरोना ज़्यादा फैल जाएगा।